हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C12 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कभी भी हीटिंग की प्रॉब्लम आती है ना, यानी कि आपका फ़ोन गर्म होता है बार बार, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको ना सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने ना पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट जरूर कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ बातों का और भी ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, कभी भी आप जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को चार्ज करते हैं, ठीक है, कभी भी आप अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं ना, तो आपको अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए हमेशा अपने फ़ोन के साथ वाला जो ओरिजिनल चार्जर होता है उसी को आपको यूज़ करना है। कभी कभार ऐसा होता है ना कि हम किसी भी दूसरे फ़ोन का चार्जर यूज़ कर लेते हैं अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा फ़ोन जो है ना हीट करता है, क्योंकि देखिए दूसरे फ़ोन का जो चार्जर होता है ना वो हमारे फ़ोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, इसकी वजह से हमारा फ़ोन जो है हीट करता है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है। एक चीज़ और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को चार्जिंग पर लगाते हैं तो आपको अपने फ़ोन को चार्जिंग पर लगा के अपने फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करना है। काफ़ी सारे लोग जो है ना अपने फ़ोन को चार्जिंग पर लगा के इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण भी मोबाइल फ़ोन हीट करता है। तो इन छोटी छोटी बातों का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। <clears throat> अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, कभी अपडेट आता है तो हमें कभी कभार पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है ना वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको ना सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज आपको ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे ना, इसमें आपको जो है ना आ, सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको ये नीचे की साइड ऑप्शन मिलेगा सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों एक काम और करना है। देखिए दोस्तों आपके है ना मोबाइल फ़ोन की जो ब्राइटनेस होती है, इस ब्राइटनेस को आपको है ना फुल नहीं रखना है, ठीक है ना। ये ब्राइटनेस जो है फुल रखने से भी हमारा मोबाइल फ़ोन जो है हीट करता है। आपको ब्राइटनेस को उतना ही रखना है जितनी आपको ज़रूरत लगती है, ठीक है ना। बाकी मैं इसे फालतू में बढ़ा के नहीं रखना है, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना यह है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ओ ठीक है। तो मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको जो है ना मोबाइल फ़ोन का मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने से पहले मोबाइल दोस्तों आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड है सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो हीटिंग की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को है ना रीसेट करने से पहले दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने ही प्रोसेस आपको बताएं सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपका फ़ोन हीट कर रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी ये फ़ोन की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।